Ghost stories in Hindi में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जाकर हमारी दूसरी कहानियाँ ज़रूर देखें और सुनें। आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप का नंबर है और instagram का लिंक है। अगर आप में से कोई हमें अपनी कहानियाँ भेजना चाहता है तो उस लिंक पर क्लिक करके हमें अपनी कहानियाँ भेज सकता है। चलिए बढ़ते हैं हमारी कहानियों की ओर। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी शीतल की है। इन्होंने पहले भी हमारे चैनल के साथ दो कहानी शेयर कर रखी है। अब बढ़ते हैं इनकी कहानी की ओर। ये घटना है 2009 की। उस समय मैं बेंगलोर में एक हॉस्पिटल में नर्स का काम किया करती थी। कुछ दिन के बाद मुझे ऐसा पता चला कि वहाँ पर एक गाँव जैसा एरिया था जहाँ पर हमें मेडिकल कैंप लगाना था, तो उसमें मुझे भी अपॉइंट किया गया था। मैं भी उस एरिए में जाकर अपना काम करती थी। हमें रुकने के लिए जो फैसिलिटीज़ दी गई थी वो उसी गाँव में एक घर में दी गई थी। वो घर वहाँ के कोई सरपंच का था या किसी बड़े आदमी का था। मैं वहाँ पर बहुत आराम से अपने स्टाफ के साथ रह रही थी। शाम के करीब छः साढ़े छः बजे के बाद हम लोगों को उसी घर में जाकर रहना होता था। पहले दिन तो शायद सब लोग काफ़ी ज़्यादा थके हुए थे, क्योंकि हम लोग जहाँ बेंगलोर में हम लोग रहते थे वहाँ से मॉर्निंग में चार बजे निकले थे। तो जहाँ हमें कैंप लगाना था वहाँ हम लोग दोपहर के दो बजे पहुँचे और वहाँ पहुँचते साथ हम लोगों ने कैंप लगा दिया था। साढ़े छः बजे कैंप का काम ख़त्म करके रूम में आए, खाना खाए और बहुत ज़्यादा थकावट की वजह से हमें कब नींद लग गई पता ही नहीं चला। मेरी आंख सीधा अगले दिन सुबह में साढ़े पाँच बजे खुली। जब मैं वहाँ पर बाहर निकली, दिसंबर का महीना था तो ठंड अच्छी थी, हर जगह बहुत प्यारी दिखाई दे रही थी। मैंने जाकर अपने स्टाफ के और भी जो लोग थे उन लोगों को उठाया। उनमें मेरी एक बहुत अच्छी बेस्ट फ्रेंड थी। मैंने उसे भी उठाया और उसे कहा कि देख बाहर कितना अच्छा लग रहा है। हम सभी उस घर के बाहर आए और नेचर का मज़ा लेने लगे। फिर वो दिन जल्दी जल्दी सुबह नाश्ता करके रेडी होकर हम कैंप जहाँ पर लगता था वहाँ पहुँच गए। पूरा दिन काम ख़त्म करने के बाद जब हम दोबारा लौट रहे थे तब मेरी फ्रेंड मुझसे कहने लगी कि पिछली रात में तूने उस घर में कुछ नोटिस किया क्या?
मैंने कहा, नोटिस मतलब? वो कहने लगी कि कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनाई दे रही थी, सुनकर बहुत डर लग रहा था, मन घबरा रहा था। ऐसा लग रहा था कि घर में कोई घूम रहा है और वो जो भी घूम रहा था शायद वो गुर्राते हुए या गुस्से में घूम रहा था। उसकी सांसों की आवाज़ भी बहुत भयानक लग रही थी। उसका ये भी कहना था कि फिर ऐसा लगने लगा जैसा कि मानो जहाँ पर हम लोग बेड पर सोए हुए थे वो हमारे सर के पास ही घूमने लगा। मैंने उससे कहा, अरे ये सब तू सपना देखी होगी, ऐसा कुछ भी बोल रही है। वो कहने लगी कि नहीं, मैंने सच में ये सब महसूस किया। और इसके बारे में आज जब भी मेडिकल कैंप पर एक फैमिली आई थी तो मैंने उनसे पूछा। तो मैंने उससे कहा कि तुझे कैसा पता कि उन्हीं से पूछना है? वो कहने लगी, बस मैं तो रैंडमली पूछ रही थी। तभी उनमें से उनकी जो फैमिली में लेडी थी उसने मुझे कहा कि वो जो घर है वो पिछले तेरह सालों से बंद पड़ा था। जब हमें ये पता चला कि मेडिकल कैंप के लोग आ रहे हैं, तभी उस घर को साफ करके एकदम ठीक कर दिया गया आप लोगों के रहने के लिए। मैंने कहा, तो तेरह साल से बंद क्यों पड़ा है? वो कहने लगी कि कई साल पहले वहाँ पर एक फैमिली रहती थी जिन्होंने खुद को आग लगाकर मार दिया था, यानी सब के सबने सुसाइड कर लिया था। ये बात जब मैंने अपनी दोस्त से सुनी तो अब कहीं मुझे भी डर लगने लगा था। मैंने उससे कहा कि इतनी बड़ी दुर्घटना इस घर में घटी है और हमें यही घर दे दिया रहने के लिए। वो मेरी दोस्त जो थी वो भी कहने लगी, वही बात तो समझ में नहीं आ रही है। हम अपने जब घर पर लौटे तो हम लोगों ने शाम के खाने की तैयारी की, क्योंकि वहाँ पर हम लोगों को सिर्फ पहले दिन ही खाना उन लोगों ने प्रोवाइड किया था। सेकेंड डे से हम लोग को खुद का खाना बनाकर खुद ही खाना था। रात में करीब नौ सवा नौ बजे के आसपास हम लोग खाना खाकर फ्री हो चुके थे। मैंने मेरी दोस्त से कहा कि हम बाहर निकलते हैं और किसी और से भी पूछते हैं, इस बात में कितनी सच्चाई है हमें पता चलेगी। जब हम बाहर निकले और आसपास के और कुछ लोगों से पूछताछ की, उन लोगों ने भी सेम यही बात बताई। उस रात तो मुझे डर की वजह से नींद ही नहीं आ रही थी। जब रात में हम सोने के लिए गए तब मैंने देखा कि एक बड़ी सी काली परछाई ऊपर छत पर दिखाई दे रही थी। ऐसा लग रहा था कि ज़मीन की किसी चीज़ का वो रिफ्लेक्शन थी, लेकिन वो परछाई ही थी जो धीरे धीरे आगे पीछे हिल रही थी। फिर वो परछाई छत पर से दीवार पर आई और हमारे कमरे के बाहर चले गई। मैं जल्दी से उठी और कमरे के बाहर गई उस परछाई का पीछा करने के लिए। मैंने जाकर देखा कि वो परछाई अब दीवार पे ही चलते हुए घर के बाहर चले गई। घर के बाहर जाने की मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी, इसीलिए मैं तुरंत लौट कर अपने कमरे में आई, अपनी दोस्त को उठाया और उसे ये बात बताई। उसने कहा कि एक काम करते हैं, अकेले बाहर जाना ठीक नहीं होगा, अभी हम सो जाते हैं। मैंने कहा, तुझे नींद आ रही है? वो देखने के बाद मेरी नींद गायब हो गई। जब मैं मेरी दोस्त को लेकर उस घर से बाहर निकली, तब मैंने देखा कि वो परछाई तो थी नहीं, लेकिन बाहर बहुत सारी राख पड़ी हुई थी। ऐसा लग रहा था कि किसी लकड़े को या बहुत सारे पेपर को जलाकर उनकी राख को वहाँ पर फेंक दिया गया हो। मैंने कहा, ये राख अभी तक तो नहीं थी, ये कहाँ से आई? इसका उसके भी पास कोई जवाब नहीं था। हमने पूरी रात डर के उस घर में निकाली। अगली सुबह होते ही हम लोग कैंप पर चले गए और मैंने कहा, जो हमारे सीनियर थे, कि मैं यहाँ पर नहीं रह सकती, मैं अब इस घर में तो नहीं रहूँगी। मेरी बात सुनकर और लोगों ने भी यही बात कही कि हम यहाँ नहीं रहेंगे, क्योंकि कैंप और तीन दिन चलना था। हम लोग उसी दिन उस घर को छोड़कर दूसरे घर में शिफ्ट हो गए। वहाँ जाने के बाद उन लोगों से ये बात पता चली कि कई बार रात में उस घर में से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें भी बिल्कुल साफ सुनाई देती है और यूँ ही लगता है कि उस घर में कोई जल रहा है। उसने तो ये भी कहा कि कई बार ऐसा होता है कि रात के समय उस घर की खिड़की और दरवाज़ों में से बहुत सारा काला धुआँ निकलता है। हमें तो लगता था कि इस घर में शायद रोज़ ही रात में आग लग जाती है, लेकिन बाद में पता चला कि ये आग नहीं लगती, बल्कि ये उन्हीं लोगों की आत्माएँ हैं जो जल कर वहाँ पर मर गई थी। दोस्तों, उसके बाद हम लोगों ने अपना कैंप कंप्लीट किया और वहाँ से लौट कर फिर अपने अपने घर आ गए। उस घटना में कितनी सच्चाई थी ये तो मैं नहीं जानती, लेकिन जो हमने देखा और महसूस किया वो बिल्कुल सच था। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं अगली कहानी की ओर। दोस्तों, हमारी अगली कहानी देव की है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम देव है। ये घटना मुझे मेरे चाचा ने बताए थे। मेरे चाचा ट्रक ड्राइवर थे और वो कई सालों से ट्रक ड्राइविंग का काम करते आ रहे थे। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा उनके साथ हुआ जिसके बाद उनके होश ही उड़ गए थे। उन्हें खुद पर ही विश्वास नहीं हो रहा था कि ये मेरे साथ क्या हुआ। दरअसल चाचा अपने ट्रक लेकर रास्ते में जा रहे थे। बीच रास्ते में एक घाट भी पड़ता था जो लगभग तेरह से पंद्रह किलोमीटर का था। रात के कुछ डेढ़ बज रहे थे। चाचा अकेले ही थे। वैसे तो बताते हैं कि हमेशा जब भी वो ट्रक लेकर जाते थे तो उनके साथ उनका हेल्पर तो होता ही था, लेकिन वो समय किसी कारण उनका हेल्पर नहीं था, इस वजह से वो अकेले ही निकल पड़े थे। जब वो रास्ते में जा रहे थे सब कुछ तो बिल्कुल ठीक था, पर जैसे ही उस घाट पर वो पहुँचे उन्होंने देखा कि घाट पर गाड़ियाँ नहीं दिख रही है। उन्हें लगा कि रात का समय है, इक्का दुक्का गाड़ी तो सामने से आती हुई नज़र आ रही है। तभी उनकी नज़र घाट के लेफ्ट साइड में पड़ी, जो लगभग दस मीटर अंदर कुछ गाड़ी दिखाई दे रही थी।
चाचा को लगा कि हो सकता है वो किसी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ रहेगा, इसी वजह से वो गाड़ी घाट से उतरकर झाड़ियों में जा टकराई है। चाचा ने ट्रक को अपने लेफ्ट साइड में रोका और जाकर देखने लगे। जब नज़दीक गए तो पता चला कि वो एक एम्बुलेंस थी। चाचा ने देखा कि एम्बुलेंस का ड्राइवर कहीं पर दिखाई नहीं दे रहा था और जब पीछे का दरवाज़ा खोलकर देखा तो एक स्ट्रेचर था और उसके ऊपर एक लाश थी। चाचा वो देखकर घबरा गए कि ये लाश, उस समय फ़ोन वगैरह यानी मोबाइल नहीं होते थे, तो चाचा को ऐसा लगा कि मुझे किसी को बोलकर इनकी मदद करवानी चाहिए। चाचा रास्ते पर ही 10 से 20 मिनट खड़े रहे, लेकिन कोई गाड़ी तो पहली बात दिखी नहीं और जो गाड़ी दिखी तो उन्हें हाथ दिखाने के बाद में भी वो गाड़ी नहीं रुकी। मेरे जो चाचा है वो ऐसा बताते हैं कि उस समय भूत प्रेत ये एकदम आम बात थी, लोग इसके बारे में जानते ही थे और कई सारे लोग हैं जो इन पर विश्वास करते थे। तो ये भी हो सकता है कि जब मैं रात में हाथ दिखा रहा था गाड़ियों को, वो यही सोचकर गाड़ी नहीं रोक रहे होंगे कि या तो ये चोर होगा हमें लूट लेगा, या फिर हो सकता है कि किसी की आत्मा हो। चाचा बताते हैं कि जिस घाट के बारे में वो बात कर रहे थे, वो घाट पर ऐसे बहुत सारी घटनाएं घटी थी जो भूत प्रेत के बारे में थी। कई लोगों ने भूत प्रेत को देखने का, महसूस करने का दावा बिल्कुल साफ किया था। चाचा भी वहां खड़े ही थे कि अचानक पीछे से किसी ने उनके कंधे पर हाथ रखा। चाचा एकदम से घबरा कर पीछे मुड़कर देखे तो एक आदमी जिसके कपड़े खून में सने हुए थे, वो चाचा को देखकर मुस्कुरा रहा था, कह रहा था, यहाँ से चले जाओ। चाचा बहुत घबरा गए और उससे पूछे कि आप कौन हो? चाचा को लगा कि एक बार ये वही ड्राइवर है जो एम्बुलेंस चला रहा होगा, लेकिन उसने कहा, मैं जो कोई भी हूँ, आप यहाँ से चले जाओ। मेरे चाचा उससे कहने लगे कि मैं नहीं जा सकता, वो आपको पीछे एम्बुलेंस दिख रही है, वहाँ पर एक्सीडेंट हुआ है और उसका ड्राइवर भी वहाँ पर नहीं है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जब चाचा वहाँ पर पहुँचे और उसे एम्बुलेंस दिखाने लगे तो एम्बुलेंस में ड्राइवर तो नहीं था। पीछे खोलकर चाचा ने बताया कि यहाँ पर एक लाश भी है। इस बार जब उन्होंने उस लाश को दिखाने के लिए दरवाज़ा खोला तो पाया कि अब वो लाश भी वहाँ पर नहीं थी, वो भी कहीं गायब हो गई थी। ये देखकर चाचा खुद ही डर गए। वो कहने लगे कि अभी अभी मैंने यहाँ पर लाश देखा था। वो आदमी जो उनके पीछे खड़ा हुआ था वो चाचा को देखकर मुस्कुराया और कहने लगा, उस स्ट्रेचर पर मैं ही लेटा था। और वो इतना बोलकर चाचा के सामने ही उस स्ट्रेचर पर जाकर लेटा और अपनी आंखें बंद कर ली। चाचा उसे देखकर एकदम घबरा गए और उसको जाकर हिलाने लगे, लेकिन चाचा ने पाया कि उसकी सांसें बंद थी और दिल की धड़कनें भी नहीं थी।
चाचा वहीं पर डर के मारे कांपने लगे और पसीने में नहा गए। वो जल्दी से वहाँ से बाहर निकले, ट्रक लेकर वहाँ से निकलने लगे। कुछ देर के बाद जब वो घाट ख़त्म हुई और आगे उन्हें एक ढाबा दिखाई दिया, तब उन्होंने ट्रक को वहाँ जाकर ढाबे पर रोका। वहाँ उन्होंने ढाबे पर ही अपना फेस को पानी मार कर धोया और फिर कुछ देर वहीं आराम करने के बाद वहाँ से निकले। उस घटना के बाद चाचा दोबारा जब भी उस रास्ते पर जाते थे तो अकेले कभी नहीं गए। वो अपने हेल्पर को साथ में ले ही जाते थे। यह घटना आज भी जब भी चाचा बताते हैं, सुनकर हम भी डर जाते हैं। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं अगली कहानी की ओर। दोस्तों, हमारी अगली कहानी अमित ने भेजी है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम अमित है। मैं हिमाचल प्रदेश से हूँ। मेरे गांव का नाम घार है, जो बैजनाथ सिटी में है। बैजनाथ सिटी में शिवजी का बड़ा सा मंदिर है। मेरे घर में मेरी मम्मी है, दो साल मुझसे छोटी बहन है, जिसकी अब शादी हो चुकी है। मेरी वाइफ है और ढाई साल का बेटा है। पापा आर्मी में थे। रिटायर होने के बाद कुछ साल तो सब कुछ ठीक रहा, लेकिन फिर उन्हें हार्ट अटैक आ गया और उसमें कुछ परेशानियां भी थी, जिसके कारण उनकी डेथ हो गई। अब तो उनको 12 से 13 साल हो चुके हैं। अब मैं कहानी पर आता हूँ, जो मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। हिमाचल में धर्मशाला नाम की एक सिटी है। धर्मशाला से 9 किलोमीटर पहले एक छोटी सी सिटी है, जिसका नाम योल कैंट है। कैंट इसलिए क्योंकि वो सारा एरिया आर्मी का है। योल कैंट से नीचे की तरफ एक और जगह है, जिसका नाम पीरू सिंह चौक और जहां हम रहते थे। उस जगह का नाम है तिकाबनी। तिकाबनी में हम लोग एक वन बी एच के का रूम लेकर रहते थे। उस वक्त मेरे पापा भी एकदम ठीक थे। उस वक्त मैं ट्वेल्थ आर्मी स्कूल में था और मेरी बहन टेंथ क्लास में थी। जब ये घटना हुई थी, उस समय मैं ग्रेजुएशन बीसीए के सेकेंड ईयर में था और धर्मशाला में स्टडी करता था। सर्दियों का टाइम था, दिसंबर 2011। उस दिन संडे था और शाम का टाइम था। शाम के करीब पाँच बज रहे होंगे। पाँच बजे ही काफ़ी अंधेरा हो जाता था क्योंकि वो पहाड़ी इलाका था। उस दिन हमारे घर पापा के फ्रेंड आने वाले थे शाम के खाने के लिए। इसके लिए मम्मी ने मुझे बोला कि दुकान जा और जाकर चिकन लेकर आ। शाम को छः बजे के आसपास मैं दुकान चला गया, जो कि एक किलोमीटर की दूरी पर था।
जाते वक्त तो सब कुछ ठीक था, पर जब मैं वापस आने लगा तो मेरे पास चिकन थी, वो भी काली थैली में। दो कुत्ते और एक बिल्ली मेरे साथ चलने लगे और थोड़ा सा चलने पर मुझे ऐसा लगा कि कोई मेरे पीछे चल रहा है। मुझे लगा कि शायद ये मेरा वहम होगा। थोड़ी देर बाद एकदम से मेरे पीछे एक औरत आ गई और एक घर का एड्रेस पूछने लगी। मैंने उनको वो एड्रेस बता दिया जो कि मेरे घर से 10 किलोमीटर की दूरी पर था। फिर वो आंटी मुझे पूछने लगी कि ये काली थैली में क्या है? मैंने उनको बोला, क्यों, आपको क्या करना है? फिर मैंने उनको बता ही दिया कि इसमें चिकन है, पर आप पूछ क्यों रहे हो और आप अचानक से कहाँ से आ गए? अभी तक तो कोई भी नहीं था मेरे पीछे। तो आंटी हंसने लगी और बोली, तुम्हारा नाम अमित है ना? मैंने बोला, हाँ, पर आपको कैसे पता? फिर वो आंटी और हंसने लगी और बोली कि मैं तुम्हें जानती हूँ। मैंने बोला, पर मैं और परिवार में से तो कोई भी आपको नहीं जानता। ये सब बातें करते हुए दस मिनट हो चुके थे। ठंड बहुत ज़्यादा थी, इसलिए मैंने उनको बोला कि ठीक है, आप अपने एड्रेस पर चले जाओ और मैं भी चलता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है। ये कहकर मैं जाने लगा, पर मुझे ध्यान आया कि इनका नाम तो पूछ लूँ, शायद मेरी मम्मी इनको जानती हो। नाम पूछने के लिए मैं फिर से पीछे मुड़ा तो वहाँ कोई भी नहीं था। ये एकदम रियल घटना है। उस समय मैं बहुत डर गया था और जल्दी जल्दी पाँच मिनट में अपने घर पहुँच गया और शाम के आठ बज चुके थे। घर पहुँचा तो मम्मी ने बोला कि इतना लेट क्यों हुआ, और मम्मी चिल्ला भी रही थी, तुझे पता नहीं है गेस्ट आ चुके हैं। मैंने बस हाँ कर दिया और चुपचाप टीवी वाले रूम में जाकर बैठ गया। खाना बना, सबने खाना खाया और गेस्ट भी सो गए, मतलब सब सो गए थे। और उस समय रात के ग्यारह ही बज रहे थे। मुझे भी नींद नहीं आ रही थी और वही बात दिमाग में घूम रही थी कि वो आंटी कौन थी और अचानक से गायब कैसे हो गई। बस अब जैसी ही सुबह हुई, मुझे तेज़ बुखार था और घर के सारे लोग मुझे बोलने लगे कि रात तक तो तू एकदम ठीक था, यह अचानक क्या हो गया। मुझे अब भी याद है, मैं थोड़ा थोड़ा अजीब हरकतें कर रहा था। मम्मी ने मुझे नाश्ता दिया और भगवान के रूम में जाकर मैं नाश्ता करने लगा और अचानक से पता नहीं क्या हुआ, मैं उठा और भगवान की तरफ हाथ उठाया और ज़ोर से बोला कि तू हमारे घर पर क्यों है? मैं अभी तुझे उठाकर बाहर फेंक दूंगा। तू हमारे घर पर रहने के लायक ही नहीं है। मैं पता नहीं क्या क्या गुस्से में बड़बड़ाने लगा। मुझे अभी भी ये सारे सेंटेंस याद है, लेकिन अब याद करता हूँ तो बहुत दुख होता है।
ऐसा सिर्फ पाँच ही मिनट के लिए हुआ था। तब मम्मी ने मुझे पकड़ा और शांत कराया। मेरी बहन मुझसे डर गई थी। मेरी मम्मी ने मुझे पास के ही एक श्री राम के मंदिर में लेकर गए। वहाँ पर पुजारी जी ने मेरा हाथ पकड़ा और तुरंत बोल दिया कि इसको बाहर की हवा लग गई है, मतलब कोई प्रेत या आत्मा। पुजारी जी ने मुझे लाल धागा दिया, मेरे हाथ पर बांधा और बोला, ये जो भभूता है इसको रोज़ सुबह अपने माथे पर लगाना और हनुमान चालीसा का पाठ करना, सब ठीक हो जाएगा। बस उस दिन से आज तक मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये थी मेरे साथ घटी एक छोटी सी घटना। मुझे लगा कि सबको पता चलना चाहिए और इसीलिए मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं अगली कहानी की ओर। दोस्तों, हमारी अगली कहानी सूरत बिस्वाल ने भेजी है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम सुब्रत बिस्वाल है। ये मेरी एक छोटी सी घटना आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैं ओडिशा का रहने वाला हूँ। मेरे दो भाई राजेश, सत्यव्रत, हम देर रात बाइक से पार्टी करके लौट रहे थे। बारह बजे के करीब रास्ता थोड़ा डरावना था। स्ट्रीट लाइट भी बहुत कम थी, वो भी बहुत धीमी धीमी थी। थोड़ा आगे जाने के बाद लाइट्स भी अब नहीं थी, क्योंकि लाइट्स वहाँ तक के ही ख़त्म हो चुकी थी, बिल्कुल नहीं थी। और बस चाँद की रोशनी आगे का रास्ता हम लोगों को थोड़ा बहुत दिखा दे रही थी। एक बीच सड़क पर हमने पीपल का पेड़ देखा, जिसे देखकर हम थोड़ा सा घबरा गए। ये बीच सड़क में पेड़ कहाँ से आया? फिर हमने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और आगे चले गए। आगे हमें बहुत सारी गाय दिखी। रात में इतने सारी गाय बीच सड़क पर। फिर थोड़ा आगे जाने के बाद में हमें कई सारे मटके दिखाई देने लगे। तभी हम समझ गए कि ये कोई छलावा है। मेरा बड़ा भाई राजेश ने कहा कि बाइक की स्पीड को बढ़ाओ और रुकना नहीं, क्योंकि हम समझ चुके थे कि कुछ तो गड़बड़ है। ये हम जल्दी से घर पहुँचे और ये सारी बात घर पर बोले। उन्होंने बोला कि उस रास्ते में छलावे होते हैं, किस्मत अच्छी थी कि तुम लोग बच गए। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं हमारी अगली कहानी की ओर। दोस्तों, हमारी अगली कहानी बिपिन की है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम बिपिन है। ये बात 1990 की है। मैं आज जो घटना आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, शायद आप में से बहुत सारे लोग इस पर विश्वास ना करें, लेकिन ये घटना जब मेरे साथ घटी थी तब मानो पैरों तले ज़मीन खिसक गई थी। मैं अपने गांव गया हुआ था। मेरे गांव में सिर्फ मेरे दादाजी रहते थे और उनके साथ मेरी बुआ। लेकिन मेरी बुआ की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने की वजह से उनकी डेथ हो गई थी।
मेरे दादाजी अकेले ही गाँव के घर में रहा करते थे। उस समय मेरी उम्र कुछ दस साल की थी। जब मैं अपने गाँव पहुँचा तो दादाजी के पास रहने लगा। मेरे माता पिता जो थे, वो दोनों ही मुझे छोड़कर दोबारा शहर लौट गए थे, क्योंकि वो दोनों ही काम किया करते थे। मैं दादाजी के पास काफ़ी अच्छे से रह रहा था। दादाजी को मेरा छोटा मोटा सपोर्ट भी था, जैसे कि रात के समय पानी देना, उनको दवाइयाँ देना, सब कुछ ठीक चल रहा था। लगभग एक या डेढ़ हफ़्ते के बाद, एक रात में जब मैं दादाजी के पास सोया, मेरे दादाजी खटिया पर सोते थे और मैं ज़मीन पर बिस्तर डालकर नीचे। जब मैं दादाजी के पास सो रहा था, तब मुझे ऐसा लगा जैसे दादाजी मुझे नींद से जगाकर पानी मांग रहे हैं। मैं नींद में ही उन्हें चिल्लाकर बोलने लगा कि हाँ दे रहा हूँ। लेकिन जब मैं उठा तो मैंने देखा कि दादाजी एकदम गहरे नींद में सोए हुए थे। मुझे लगा कि शायद ये मेरा वहम होगा, इसलिए इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हुए मैं दोबारा सो गया। और फिर जब मेरी आँख सुबह में खुली, तब मैंने देखा कि मेरे दादाजी अब इस दुनिया में नहीं थे। मैं ये देखकर बहुत ज़्यादा घबरा गया था। गाँव के जो लोग थे, वो लोगों ने मेरे माता पिता को इन्फॉर्म किया। मेरे माता पिता भी उसी रात में शहर से हमारे पास आ गए थे। दादाजी का क्रियाक्रम हो जाने के बाद मेरे माता पिता मुझसे कहने लगे कि अभी तुझे हमारे साथ चलना है और मैं गाँव के घर में अकेला रहकर करता भी क्या। मैंने कहा कि हाँ ठीक है, मैं भी आप लोगों के साथ चलूँगा। जब हम सभी लोग वहाँ से निकलकर शहर आए, उसके कुछ दो महीने बाद पता नहीं मुझे दादा की बहुत याद आती थी और बार बार ऐसा लगता था कि एक बार फिर से मुझे उसी घर में जाना है जहाँ पर मेरे दादा की डेथ हुई थी, यानी कि हमारे गाँव का घर। मैंने मेरे माता पिता को बहुत ज़िद की। वो लोग पहले तो मना कर रहे थे, लेकिन मेरी ज़िद के आगे मजबूर हो गए। उन्होंने मुझसे कहा कि कुछ दिन के बाद हम गाँव चलेंगे। मैं काफ़ी ज़्यादा खुश था ये बात सुनकर। फिर वैसे ही हुआ। मेरे माता पिता और मैं, हम तीनों ही गाँव आए। मेरे पिताजी कहने लगे कि गाँव जा ही रहे हैं तो वो घर भी बेच देंगे, क्योंकि वहाँ पर अब कोई रहता नहीं है। और हम लोगों का ऐसा कोई प्लान नहीं था कि हमें आगे कभी गाँव में जाकर सेटल होना है। हम गाँव आए थे बीस दिनों के लिए। शुरू के एक दो दिन तो ठीक ठाक गुजरे, लेकिन जहाँ पर मैं दादाजी के पास सोता था, मैं उसी जगह पर जाकर जब तीसरी रात में सोया तो मुझे ऐसा लगने लगा जैसा मानो मेरे दादाजी अब भी मेरे पास में ही है। मैं बार बार दादाजी की उसी खाट की तरफ़ देखता था और रोता था कि मेरे दादाजी मुझे छोड़कर चले गए। फिर ऐसा हुआ कि मैं जब रात के समय सोया और मेरी आँख लग चुकी थी। उसके बाद मैंने महसूस किया कि कोई दोबारा मुझे नींद से जगा कर पानी मांग रहा है। और नींद में जहाँ तक कि मुझे याद था तो ऐसा लग रहा था कि वो आवाज़ मेरे दादाजी की है। मैं नींद से एकदम से धड़पड़ा के उठा। उठकर आसपास देखा तो वहाँ कोई नहीं था। मुझे बहुत अफसोस हुआ। मैं दोबारा सो गया। कुछ आधे घंटे के बाद फिर से मुझे वैसे ही महसूस होने लगा जैसा कि मेरे दादाजी मुझे आवाज़ देकर अपने पास बुला रहे हैं। मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया और चुपचाप सो गया। अगले दिन मैंने सारी बात अपने माता पिता को बताई। पिताजी मुझसे कहने लगे कि तुझे ज़रूरत क्या थी वहाँ जाकर सोने की? तू आज से हमारे ही साथ सोना। उन्होंने मुझे डांटा, लेकिन मेरा मन नहीं मान रहा था। मुझे तो दादाजी के कमरे में, यानी कि जहाँ पर मैं सोता था, वहीं सोना था। मैं वो रात भी चुपचाप अपना बिस्तर वहीं लगा दिया और जाकर सो गया। रात के कुछ डेढ़ या दो बज रहे होंगे, मेरी आँख खुली और जब मैं उठकर देखा तो मेरे पैर गिले थे। मुझे समझ में नहीं आया कि मेरे पैर भीगे हुए कैसे हैं। मैं अपने आसपास देखा, लेकिन वहाँ तो कोई भी ना तो पानी की बोतल दिखी, ना ही कोई पानी का ग्लास। समझ नहीं आ रहा था ये पैर भीगे कैसे, और मुझे ठंड लगने लगी थी। शायद नवंबर या दिसंबर का महीना ही चल रहा था। ठंड वैसे ही काफ़ी ज़्यादा थी। मैंने अपने पैर को पोंछा और फिर से सोने चला गया। जब मैं रात में सोया तब मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि कोई मेरे बाजू में बैठकर मेरे सर पर हाथ फिरा रहा है। मैं तुरंत एकदम से उठा और उठकर देखने लगा, लेकिन तभी भी मुझे अपने आसपास कोई दिखाई नहीं दिया। मुझे सच में उस समय इतना डर लगने लगा जैसा कि मानो अगर और वहाँ पर मैं रुक जाता तो डर से ही मर जाता। मैं तुरंत उठकर मेरे माता पिता के पास चले गया। अगले दिन पिताजी कहीं काम से बाहर गए हुए थे और मेरी मम्मी भी गांव में किसी से मिलने के लिए गई हुई थी। मैं घर के आंगन में ही खेल रहा था। अचानक से शाम के कुछ साढ़े सात बजे मैंने देखा कि कोई आदमी अजीब सा भयानक मेरी ओर भागकर आ रहा है। वो मुझे डराना चाहता था या नुकसान पहुंचाना चाहता था, ये तो तभी समझ नहीं आया। उसको देखकर मैं इतना डर गया कि आंगन से भागते हुए घर में चला गया। और जब मैं घर में जाकर देखा तो सामने जो लकड़े की कुर्सी थी उस पर मेरे दादाजी बैठे हुए थे। उस आदमी का डर इतना ज़्यादा मुझे सता रहा था कि मैं भागकर जाकर दादाजी के पास चला गया और उनके पैर में जाकर बैठ गया। फिर एकाएक मुझे ध्यान आया कि मेरे दादाजी की तो मौत हो चुकी है, फिर ये आदमी कौन है?
जैसे ही मैंने अपनी मुंडी ऊपर घुमाई तो मैंने देखा कि शरीर तो अब भी ठीक वैसा ही दादाजी के जैसा था, लेकिन जो उसकी शक्ल थी अब वो बदल चुकी थी। वो एक भयानक रूप ले चुकी थी, एकदम सी काली और मानो चारों ओर उसकी शक्ल से काला धुआँ निकल रहा हो। उसके बड़े बड़े नुकीले दांत, ये देखना था कि मैं वहीं पर चिल्लाकर बेहोश हो गया। जब मेरे माता पिता आए तो उन्होंने मुझे पानी के छींटे मारकर जगाया। मैंने उठकर उन्हें सारी बात रो रो कर सुनाई। मेरे पिताजी कहने लगे कि अब यहाँ पर रुकना ठीक नहीं है, पता नहीं ये सब क्यों हो रहा है और कौन कर रहा है। फिर वो मुझसे कहने लगे कि इस घर का आज मैंने सौदा कर दिया हूँ, अगले दो दिन के अंदर ही ये घर बिक जाएगा। लेकिन फिर मेरी हिम्मत नहीं थी कि मैं उसी कमरे में जाकर सो, तो अगली दो रात भी मैं डर डर कर मेरे माता पिता के साथ सोया। वो क्या था वो तो मुझे आज तक नहीं समझ आया, लेकिन हाँ, उस दिन के बाद से हम कभी दोबारा गांव नहीं गए। और जो मेरे गांव के दोस्त थे, आज अगर उनसे कभी मेरी बात होती है तो वो लोग कहते हैं कि उस समय से हमारे गांव में भूत प्रेत के बारे में कहा जाता था। कई लोगों ने उसे देखने का दावा भी किया था, लेकिन वो किसकी आत्मा थी ये बात आज तक नहीं पता चली। तो दोस्तों, ये थी बिपिन जी की कहानी। बढ़ते हैं हमारी अगली कहानी की ओर। दोस्तों, हमारी जो अगली कहानी है ये एक बुढ़िया की है। एक ऐसी बुढ़िया जिसके आतंक की वजह से पूरा गांव खाली हो गया था। कहते हैं वीरान पड़ी जगहों पर अक्सर काली शक्तियां मंडराते रहती है। भारत एक धार्मिक भावनाओं का देश भी माना जाता है। यहाँ पर लोग भगवान को बहुत ज़्यादा मानते हैं, लेकिन वहीं दूसरी जगह कुछ लोग भूत और अंधविश्वास को भी बहुत ज़्यादा मानते हैं। एक ऐसा ही हादसा हुआ था दो दोस्तों के साथ। ये घटना आज भी उस गांव के होश उड़ा देती है। ये घटना है शुभम और नितेश की। दोनों ही किसी पार्टी को ज्वाइन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा शिद्दत से जुड़े हुए थे। जिस गांव के अंदर ये पार्टी रखी गई थी उस गांव को लोग बेहद खतरनाक समझते थे। अब इसके पीछे का कारण तो शुभम और नितेश भी नहीं जानते थे। रात के करीब आठ बज रहे थे जब सभी लोग डांस और पार्टी एंजॉय करने में जुटे हुए थे। तभी नितेश हाँफता हुआ शुभम के पास पहुंचा और कहने लगा, अरे भाई, तुझे पता नहीं है इस गांव में कुछ तो है। इसके बाद नितेश ने दोबारा कहा, कहा जाता है कि इस गांव से लेकर मारजुवास तक कई सारी काली शक्तियों का साया यहाँ पर मंडराता है। मार्जवास, जो कि शुभम का गांव था। शुभम ने उसकी बातों पर कुछ खास ध्यान नहीं दिया और पार्टी से जुड़ा रहा। रात के उस वक्त माहौल पूरी तरीके से अंधेरे से घिरा पड़ा था। चारों तरफ गाने की आवाज़ें गूंजती हुई सुनाई दे रही थी और इसी बीच रात के तकरीबन 11 बजे के आसपास गानों की आवाज़ आना बंद हो गई। अब मानो चारों तरफ एक गहरा सन्नाटा बन चुका था। कुछ ही पल में उस सन्नाटे ने अपना राज बना लिया था। शुभम सीधा अपनी गाड़ी के पास पहुंच गया और नितेश भी आज थोड़ा घबराया सा लग रहा था, मानो कोई चीज़ उसे बार बार सताने का काम कर रही थी। नितेश भी गाड़ी में अंदर घुसकर बैठ गया और गाड़ी स्टार्ट करते हुए दोनों दोस्त वहां से निकलने लगे। काफ़ी दूरी तक सिर्फ कच्ची सड़क बनी हुई थी, जिस वजह से कार की स्पीड भी बहुत धीमी रखी हुई थी। बाकी लोग भी वहां से निकल चुके थे, लेकिन नितेश और शुभम आराम से घर पहुंच सकते थे क्योंकि उन्हें कोई जल्दी नहीं थी। और तभी कार के सामने एक काली बिल्ली ने आकर रास्ता काट दिया। नितेश ने शुभम को कुछ देर के लिए गाड़ी को रोकने को कहा, मगर शुभम ने कहा, अबे तू इतना बेवकूफ़ है कि ये सारी बातों को आज भी मानता है। ये कहकर वो मन ही मन मुस्कुराते हुए ड्राइव करने लगा। गाड़ी काफ़ी नई नवेली थी, जिसके कारण शुभम धीमी गति से ड्राइव कर रहा था, लेकिन बाकी गाड़ियां तब तक वहां से निकल चुकी थी। रास्ता करीब पंद्रह किलोमीटर दूर था। अभी गाड़ी थोड़ी ही दूर पहुंची थी कि शुभम ने गाड़ी को ब्रेक लगाया, क्योंकि पार्टी के अनाप शनाप खाने की वजह से पेट खराब होने लगा था। लिहाजा शुभम गाड़ी से पानी की बोतल लेकर पास में ही झाड़ियों में जाकर बैठ गया और कुछ देर बाद वापस लौटा तो उसे ऐसा महसूस हुआ कि वो गया तो अकेला ही था, मगर जब वो वापस गाड़ी की ओर आया तब उसके साथ और भी कोई था जिसकी आवाज़ सुनाई दे रही थी, यानी कि उसके कदमों की आहट वो सुन पा रहा था, लेकिन उसे देख नहीं पा रहा था। वो फिर से आकर अपनी गाड़ी में बैठ गया, लेकिन इस बार गाड़ी का माहौल पूरी तरीके से बदल चुका था, क्योंकि इस वक्त गर्मियों का मौसम चल रहा था, मगर फिर भी गाड़ी मानो जम्मू कश्मीर की ठंड की तरह पड़ी हुई थी। शुभम एसी की तरफ देखने लगा, शायद गलती से किसी वजह से एसी ऑन हो गया था। शुभम गाड़ी को आगे बढ़ाने लगा, मगर उसी वक्त गाड़ी का दरवाज़ा ज़ोर की आवाज़ करके खुल गया, मानो किसी इंसान ने उस दरवाजे को जानबूझकर खोल दिया हो। मगर बाहर तो कोई भी मौजूद नहीं था और नितेश भी आराम से सीट पर बैठा बैठा सो चुका था। शुभम ने इस बात पर कुछ खास ध्यान नहीं दिया और उसे ऐसा लगा हो सकता है दरवाज़ा खुला रह गया होगा। गाड़ी को आगे चलाते समय वो दरवाज़ा अपने आप पूरी तरह से खुल गया।
और फिर अचानक से सीट पर बैठे हुए नितेश की आंख खुल गई तो पाया कि गाड़ी धीमी रफ्तार से आगे की ओर बढ़ती जा रही है। हालांकि वो इलाका इतना ज़्यादा ख़ास नहीं था, जिसे वहाँ के लोग छोटे जंगल के नाम से भी जानते थे। गाड़ी के अंदर ठंड बेहद खतरनाक होने लगी। शुभम को पहली बात तो ये समझ नहीं आई कि इतनी गर्मी होने के बावजूद गाड़ी में ठंड क्यों है, और दूसरी बात एसी भी ऑफ है। उस वक्त एसी तो बंद था, परंतु गाड़ी में ठंडी बहुत ज़्यादा थी। शुभम और नितेश दोनों के हाथ ठंड के मारे जमने लगे। शुभम ने गाड़ी को ब्रेक लगाया और गाड़ी से नीचे उतर गया। गाड़ी से नीचे उतरने के बाद उन्हें राहत की सांस मिली। दोनों ही मानो कुछ देर और अंदर बैठते तो उनकी कुल्फ़ी जम जाती, मगर वो नहीं जानते थे कि वो यहाँ की काली मायावी ताकतों की चुंगल में फंसे जा रहे हैं। गांव का माहौल एकदम शांत बना हुआ था, मानो गांव को कोई सांप सूंघ गया हो। गाड़ी के कांच और दरवाजे कुछ देर तक खुले रहे और बाद में दोनों दोस्त वापस जाकर गाड़ी में बैठ गए और इस बार गाड़ी का माहौल एकदम सही लग रहा था। शुभम ने गाड़ी का घेर डाला और आगे बढ़ने लगा, लेकिन इंजन स्टार्ट होने के बावजूद गाड़ी टस से मस तक नहीं हुई। मानो गाड़ी एक जगह पर जाम हो चुकी थी। नितेश भी अच्छे से गाड़ी ड्राइव करना जानता था, इसीलिए नितेश गाड़ी से नीचे उतर गया और बाहर का माहौल देखने लगा, लेकिन गाड़ी के टायर एक जगह पर ही घूम रहे थे। नितेश ने देखा कि गाड़ी के पीछे के पहिए सड़क से दो इंच ऊपर उठे हुए थे। नितेश ये देखकर हैरान रह गया। अच्छी तरीके से जान चुका था कि ये किसी काली ताकत का साया है और नितेश ने शुभम को पहले भी बताया था कि ये गांव भूत प्रेत से जुड़ा हुआ था, लेकिन शुभम ने उसकी बात को अनसुना कर दिया था। नितेश भागता हुआ गाड़ी के अंदर बैठ गया और पूरी बात शुभम को बताई तो उसके भी होश उड़ गए। मगर जब शुभम गाड़ी से नीचे उतर कर देखा तो गाड़ी की हालत बिल्कुल ठीक थी। वो एकदम सही तरीके से सड़क पर खड़ी हुई दिखाई दे रही थी। वो वापस गाड़ी के अंदर बैठा तो इस बार गाड़ी के अंदर एक अजीब सी गंध आ रही थी, जैसे कि कोई सड़ा हुआ मांस बदबू मार रहा हो। पहले तो शुभम कार को चारों तरफ से घूरने लगा, मगर अचानक से नितेश एक भारी आवाज़ में बोल पड़ा, तूने इस गांव की सड़क पर आकर खुद को मौत के घेरे में डाल दिया है। इतना बोलकर वो एक भयानक हंसी में डूब गया। उसकी हंसी बेहद भयानक लग रही थी और उसी वक्त उसका रूप बदलने लगा।
इससे पहले कि वो अपना रूप और भी ज़्यादा भयानक बना लेता, शुभम गाड़ी से नीचे उतर गया और दबे पाँव सीधा रास्ते की ओर भागने लगा। उसने देखा कि उसका दोस्त नितेश सामने वाले खेजड़ी के पेड़ के नीचे बैठा हुआ है। वो तुरंत उसके करीब पहुँचा और जाकर पूरी बात विस्तार से बताई, लेकिन डरा सहमा नितेश चुपचाप उसी पेड़ के नीचे बैठा रहा। वो ना तो कुछ बोलने की हालत में था और ना ही वहाँ से उठ पाने में सफल था। अब उन्हें अपनी कोशिशों को अंजाम देकर किसी भी तरह से यहाँ से निकलना था। कुछ देर तक दोनों उसी पेड़ के नीचे बैठे रहे और फिर शुभम उठा और सामने वाले रास्ते की तरफ चल पड़ा। सुनसान इलाके में चारों ओर अंधेरा इस कदर हावी हो रहा था, मानो रोशनी खत्म हो चुकी थी। अपनी उम्मीद बांधते हुए शुभम उसी रास्ते की तरफ चल पड़ा। उसके जस्ट पीछे पीछे उसका दोस्त नितेश था, जो डर के एक समुंदर में डूबा हुआ था। दोनों डरे सहमे रास्ते की तरफ चल पड़े। पूरा रास्ता झाड़ियों के साथ साथ बड़े बड़े पेड़ की छाया छाई हुई थी। चाँद की रोशनी भी अब मानो एकदम ही गायब हो चुकी थी। अंधेरे की चादर जहाँ पर छाई हुई होती है, वहाँ पर भूत पिशाच का आतंक होने लगता है। ये दोनों दोस्त जब चल रहे थे, तभी अचानक से शुभम को पीछे से रोशनी नजर आने लगी। ये रोशनी गाड़ी की हेडलाइट की थी और जब शुभम पीछे मुड़ा तो देखा कि उसकी नई वाली कार जो थी वो फुल स्पीड से भागते हुए उन्हीं की तरफ आ रही थी। अपने दोस्त नितेश को पकड़कर शुभम ने छलांग लगाते हुए सड़क के नीचे कूद गया, लेकिन तब तक कार काफ़ी आगे तक निकल चुकी थी। शुभम की सांस में सांस आई, मगर अब वो इस बात को अच्छी तरीके से समझ चुका था कि आज इन प्रेतों से निपटना है और ये सब उनके बस की बात नहीं थी। उन्हें किसी ऐसी जगह की तलाश थी जहां उनकी जान आसानी से बच जाए, मगर ऐसा कोई भी स्थान नहीं था जहां पर वो इन काली ताकतों से बच जाते। उनके पास सिर्फ एक ही रास्ता बचा था, उन्हें अपनी हिम्मत जुटाकर किसी भी तरह से निकलना था। तभी अचानक से कुछ शुभम और नितेश के पैरों में अटक गया। अचानक वो नीचे गिर पड़े और फिर उनका सर उन्हें काफ़ी भारी भारी महसूस होने लगा। उन्हें काफ़ी ज़ोरों से दर्द होने लगा। फिर उनकी आंखें एकदम से बंद हो गई और जब दोनों की आंखें खोली तो देखा कि वो एक कमरे के अंदर लेटे हुए थे, जहां सिर्फ गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। दोनों ही अंधेरे में एक कोने में पड़े हुए थे और एक बूढ़ी औरत वहीं दरवाजे के पास खड़ी होकर मन ही मन मुस्कुरा रही थी।
उसकी अजीब अजीब सी आंखें और उसकी खौफनाक मुस्कुराहट हर किसी इंसान को डरा देने के लिए काफ़ी थी। उसका चेहरा एकदम पतला और चिपका हुआ था। नितेश के चेहरे पर डर की दास्तान साफ साफ दिखाई पड़ रही थी। वो दोनों ही दोस्त रेंगते हुए वहां से निकलने की फिराक में थे, लेकिन वो तो हिल तक नहीं पा रहे थे। अपनी इस दशा का दोषी शुभम अपने आप को ठहरा रहा था। वो खुद को कोसते हुए अपने आप पर ही गुस्सा करने लगा, लेकिन यहाँ से निकलना बेहद मुश्किल था। दोनों की हालत गंभीर बनी हुई थी। रात के करीब सवा एक बज चुके थे। शायद शुभम और नितेश अब अपने जीवन की कुछ आखिरी सांसें गिन रहे थे, मानो आज उनकी जीवन की लीला यहीं पर ख़त्म होने वाली है। तभी शुभम की नज़र एक छोटी सी गुड़िया पर पड़ी जो धागे से बंधी हुई थी और वहाँ एक नहीं बल्कि दो गुड़िया पड़ी हुई थी, यानी कि इसी के कारण उनका हिलना मुश्किल था। शुभम को किसी तरह से उस गुड़िया के धागे को नष्ट करना था और फिर हो सकता था कि वो लोग वहाँ से निकलने में सफल हो जाते। ये बुढ़िया तांत्रिक थी और शायद ये एक वो तांत्रिक थी जो लोगों को जान से मारकर उनकी आत्माओं को अपना गुलाम बना लेती थी। बस उन दोनों को तो क्या था, गुड़िया के धागे को खोलना था और हाँ, इस बात की भनक भी उस बुढ़िया को नहीं लगनी चाहिए थी। फिर शुभम ने शुरू किया, उस गुड़िया के धागे को खोलने का मिशन था, लेकिन कर भी क्या सकते थे क्योंकि बुढ़िया तो सामने ही खड़ी थी। कुछ ही पलों में वो बुढ़िया वहाँ से निकल गई और शुभम रेंगने की कोशिश करने लगा। पहली बार में वो पूरी ताकत लगाकर हिल तक नहीं पाया, लेकिन बाद में उसने पूरी हिम्मत जुटाई और घसीटता हुआ उस गुड़िया के पास पहुंच गया। मगर उसके हाथ काम करना बंद कर चुके थे। मगर उसने मन ही मन भगवान को याद किया और अपनी शारीरिक ताकत का इस्तेमाल करते हुए उस गुड़िया के धागे को तोड़ दिया। उसके साथ वो दोनों ही वहाँ से मुक्त हो गए। मगर अचानक से उस खंडर पड़ी जगह पर किसी की आवाज़ें आने लगी। वो भी काफ़ी ज़ोर ज़ोर से हंसने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। तभी वो बुढ़िया उस कमरे के अंदर आई, परंतु इससे पहले ही शुभम और नितेश पास की बनी एक खिड़की से नीचे कूद गए और पूरी रात वहीं एक पेड़ के पास बैठे रहे, क्योंकि उस पेड़ के पास कुछ मालाएं लटकी हुई थी जो इस बात का संकेत थी कि यहाँ पर ज़रूर किसी के द्वारा पूजा की जाती है। और इसीलिए वो लोग जानते थे कि इसी पेड़ के पास बैठने में आज उनकी जान बच सकती है। सुबह होते ही शुभम ने तुरंत गाड़ी को स्टार्ट किया और ये दोनों ही दोस्त वहाँ से निकल पड़े।
उस दिन अपनी पूरी सूझबूझ के कारण वो दोनों दोस्त अपनी जान बचा पाए और कुछ ही दिनों के बाद पता चला कि उस गांव के अंदर काफ़ी सालों पहले एक बुढ़िया रहती थी, लेकिन किसी कारण के चलते उसने तंत्र मंत्र का जाप करना शुरू कर दिया और फिर गांव वालों को उसकी हरकतों के बारे में पता चला तो उन्होंने रात के मौके पर उसे जलाकर राख कर दिया, मगर उस बुढ़िया के श्राप ने उस गांव को खाली करवा दिया और पता नहीं कैसे आज भी वो बुढ़िया वहाँ पर लोगों को दिखाई देती है। एक बात तो ये नहीं समझ में आई, जब गांव वालों ने उसे जलाकर मार दिया था तब वो बुढ़िया आज भी कैसे ज़िंदा है। कई लोगों का ये कहना है कि वो अब बुढ़िया नहीं है, वो बुढ़िया की आत्मा है जो लोगों को अपना शिकार बना देती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की दोनों कहानियाँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आई होगी। दोस्तों, इसमें से जो भी कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो उसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलना। चैनल पर नए हो तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाना। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में।